मदद करेंगे जी भाई मैं एक नमबर एक से अगर कोई सवाल हो तो करें मेरा नाम है त्रीविक रमदास पालक है मैं नोकरी करता हूँ यहाँ पर एक हाड़वेर और प्लावड के दुकान में मैं आपका भूत बार प्रवचन ट्यवी पर देख चुका हूँ बहुत आनन्द भी आता है अक्सर आपका जो प्रवचन रहता है जो हिंदू का जो आता है आप वेदों से देते हैं यानि जो भी वेदों से कंपाइंजन करते हैं लेकिन हमारे जो वेद है वो आक्सर जो है वो सोर गए यानि जन्नप तक जादा करके ये करते है लेकिन उसके आगे अगर हिंदू में अगर हम लोग जाएंगे अगर सही में हिंदू भी नहीं बोलते हम सानातन धर्म कहते हैं जैसे आपने आप वेख्या किया था नदी के पारक के हिंदू उसको कह जाता है तो हम तो सानातन धर्म से है तो सानातन धर्म में हमारा जो आता है तो भगवत गीता जैसे आपके अंदर जो ये है जैसे बाइबल का अपनी इसलम का ये है कुरान है तो इसी तरह हमारा भगवत गीता है और जो भगवान के बारे में जानना है यानि अल्ला के बारे में जानना है तो अगर हमारा है तो भागवतम है तो भागवतम से हम लोग हमारा चलता है सब कुछ अगर ये है वेद तो हमको सुर्ख तक जाने के लिए है लेकिन हमारा जो भागवतम है वो अल्ला तक जाने के पोच रहते हैं आउरत के बारे में माताजी लोगों के बारे में तो हमारे भगवत गीता में भी लिखा है कि आउरत को भगाता है तो उसको मार दीजिए ऐसा नहीं है कि आपके इसमें सब में एक ही जैसा है और आपका प्रोशन मुझे बहुत-बहुत अच्छा लगा कि आपने जो कहा जो लिखा गाया और किताब के मुताबित चले तो बहुत आदमे सुकी रहता है बाकी तो मैं और कुछ सवल कुछ परसनल पूछना चाहता हूँ बाद में मैं आपको मिलके सब को पूछूंगा सब के सामने नहीं पूछ सकता लेकिन आपका प्रवचन सुनके मुझे बहुत आनंदा है हमारे हिंदू भाई ने कहा है कि वो काफी मेरे तकरी देखते है तीवी पे और प्रसन होते है खुसुसान जब मैं हिंदू धर्म के बारे में कहता हूँ और वो कहते हैं कि वो सनातन धर्म को मानते है और सनातन धर्म में भी आपको शायद यह पता होगा कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है वेद है भगवत गीता सनातन धर्म अगर आप पढ़ेंगे आरिया समाज आप आरिया समाज़िए सनातन धर्म में बहुत से किसम है आपको इसकौन से मैं इसकॉन, बिलकुल, इसकॉन हरे रामा, हरे कrिषना, इसकॉन ठीक है कहां, थीक है तर्सकारा हुँ मैं गया था, एक बर कलकता में तकक्रीच थी मेरी, ऊसवक बारिश आती है बारिश तो हो गई, लेकिन मेरे सात आने वालत में इसकॉन के हेड कलकता के हम लोग दोनों जाते हैं एक वैन में वैनिटी वैन मतलब जो बड़े मैदान में यहां तो माशाला मैदान के बाज़ों में काफी बिल्डिंग है तो बड़े मैदान में प्रोग्राम होता है तो कोई ग्रीन रूम नहीं होता है तो क्या करता है मैं लेक आते बस इसमें मेक अप रूम या आराम करने के लिए कंडिशन होता है तो मैस कौन के हेड के साथ में बेटा था तो उन्हें वही बात कहीं जो आपने कहा हमाले सबसे अवल है भगवद गीता मैंने बोला ठीक है और कहें का वेद भी ठीक है तो मैंने इसमें पूछा ये भगवद गीता हिंदू धरब में दो किसम की किताब है एक है शुरूती एक है स्मृत्य शुरूती मतलब जो भगवान की भीजिवी किताब वेद और उपनिशत उसने का बिलकुल सही समृती किसे कहते तो उसने कहना का समृति कहते वो जो आदमी की ना महावारत क्या है, तो उसने कहा ये है स्मृति, बेशक बिलकुँ सही जवाब था, मैं भी ताले बेल मूं, तो मैंने पूछा, बिलकुँ सही कहते है, उपर आती है, शुरुति, वेदा और उपनिशद, स्मृति मतलब दूसरी किताबे, मनूस्मिति, इतिहास, मैंने पू गुरुजी यह बात मेरे इल्म के हिसाब से भगवत गीता एक हिस्सा इसा है माअबारत का अठरा चैप्र का शही है अरे इन हलुकूल शही बहुत इल्म ड़े रखतें, मेला भैशा तो जब भगवत गीता माअबारत का हिस्सा है तो माप बारा स्मिति है के शुति है चुब एड़ी श्मिति है बोला तो स्मिति उपर के नीचे तो बोले हाँ आपके पास दिल में न? इसले हैं आप जानते हम लोग को कहते है भगवद गीता उची है लेकिन हम सही कहते है ये भगवत गीता वेद का निचोड है निचोड है लेकिन वेद उपपर है खुदा की किताब है भगवत गीता इंसान की लिकी है किसके दर ये? स्कॉलर्स किताब आपके इसकॉन के गुरु भी कहीं जो लेकिन आप आम आदमी हैं आप शायद ये पेचिदा चीदे को जानते नहीं हम तालिब इलम हैं मैं स्कॉलर नहीं हूँ तालिब इल्मू तकाइब मजाइब का इस्लाम एन कंपाइटिव लिजिन का तो बोले पेच चाहिए बिल्कु सही कहते हैं तो मैं कहूँगा अगर वैद और भग्वद गीता में टख्रावे किसकी बात मानेंगे तो बोल आम गवर पर तुम कहते हैं रफ़वद गीता उपर है लेकिन आप सही कहते हैं क्या दिल में तुमेंद डूबल स्टैंडर्ड जिसके पाइद दिल में बदल जाता है क्या तू प्लस टू फोई रहता है चाहिए व। बदलेगा नहीं तो मैं यह कहता हूं गुरु जी से आपके संग से कि आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर में सिर्फ ब्रहम्मन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों बाकी लोग नहीं पढ़ सकते वेच्वियाद शुद्रा ने पढ़ सकता है क्यों हमारे मदब में उच निच नहीं है काला या सफेद, अमीर या गरीब, राजा या फखीर, पुरान पढ़ सकता है नमास के लिए जब उस इश्वर की हम अबादत करते है जब खड़े होते नमास के लिए कंदे ते कंदा मिला के करते है चाहिए वो फकीर या अमीर या गरीब, फकीर या राजा साथ में खड़ा है तो कंदे ते कंदे मिला के खड़ा होता है और आप या जिखेंगे और मैं अल्हम्दलिल्ला काई बार साथ पहीं गया हूं और किंग अब्दुल्ला की डावट पे भीगया हूं माशाल्ला circuits रहती है तर रहा हट जाती है आप साथ में तो साथ में अल्हम्दलिल्ला राजा या फखीर अमीर या गरीब काला या सफद यक्सा है तो मैं यह कहना चाहता हूँ अब बिल्कु सही कह रहे थे कि वेद स्वर्ग की बात करता है लेकिन खुदा की बात भी करता है भगवत गीता में भी स्वर्ग की बात लिखा है खुदा का भी लिखा है आप बोले अल्ला के करीब आने के लिए भगवत गीता सही है बराबर अपने अपने इसाब से बिल्कुल सही कहा लिकिन इस कौन का जो गीता है भगवत गीता वो गुरु परमपरा में है वो भी आजमी है एज इटीज लिखा हुआ है यानि वो परमपरा परमपरा में अगर गया तो कृष्ण तक गया जानि इसने जो कहा है वो एज इटीज है इसके लिए उसका लिका हुआ है एज इटीज भगवत गीता आपके स्वामी प्रभु पधा बराबर येस प्रभु पधा इनसानी थे ना इनसानी थे ना मैं किदर ना बोल रहा हूँ यह हमारा कुरान जो है ना डायरेक्ट ल्हा की तरफ से नाम हमस्आला सुल्म ने लिका है हम लोग ने यह कुरान जो है डायरेक्ट अल्ला की valeur यू बहू इसने इसने खितने बी जिगर मझाइब की किताब है जैसे वक्ट जाने लगे बदलते गहे आप बिल्कुल सही कहती है, दोसो कितम की किताब है, बाइबल सिक्ड़ों कितम हमारे आईरेफ में दोसो कितम की बाइबल है, आप कितमे मानेंगे, कुरान आप लो, कोई भी कुरान नो इंडिया में, अमेरिका में, यूके में, हिंदुस्तान में, पुना में, हूब हो वही ह एक लख की बात दूर रही आ की मातरा ई की मातरा जबर जेर पेश वो भी फरक नहीं है फत्ता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है ओरीजनल कुरान में तो फत्ता दम्मा कसरा थाने लेकिन आज जब हम पढ़ते है माशाला तुम यह कहना चाहता हूँ जितनी किताबे पही ले आए आज भी आप बिल्कुल सही कहते है भगवत गीता वेत का निचोड़े लेकिन जब निचोड़ होता है वो असली फल से वंटरिक करे तो फल और एहमे मैं बिल्कुल मानता हूँ स्वामी पगुपता मानते हैं कि भगवत गीता क्या है वेत का श्लोका नमबर 20 में जो कोई दुनियादारी के पीछे भागता है वो गलत खुदाओं के पीछे भागता है आपकी भगवत गीता में लेकर आए दिटिस में और उसका अगर प्रिफेस पड़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेद है वो गाई है भोश से गाई है और क्रिश प्रिफेस में लिखे लिए कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका टांसलेशन पसंद है अक्सर हमारे हुआ भी माशाहला पचास से ज्यादा भगवत गीता है मैं लेकिन स्वामी प्रभू पदा के गीता को पसंद करता हूं अच्छी गीता है इसलिए मै भी लिखा हुआ है उसके अंदर भी वो निचोड़े वेत का निचोड़े लिकिन निचोड़ मतलब ने कि असल फल को गाई को छोड़ देंगे गाई चले जाएंगी तो दूद क्या करेंगे आप गाई रहेंगी तो दूद मिलते रहेंगा ना दूद को लेंगे गाई को मा लगता है उसमें लिखा हुआ है आपके वेद में लिखा हुआ है कि और एक पैगंबर आने वाला है आपकी भगवत गिता में लिखा है चैप्टन नमर चार में वर्स नमर साथ से नाट में यहां धर्मस्य और युग-युग में जब परिशानी आएंगी खरती पे तो मैं एक गूरूप हास्र करूँ आ अभतर की मारी ओस्रीन आपको मिलेंगा वीस के तेरी आपके सकते हैं मैं असल भक्तूं बगवत गीता का अपने जो बता है कल्किया उतर तो आने वाला है आ चुका है और उसमें लिखा था कल्किया उतार की मां के नाम क्या है सुमति सुमति की मानी अमन अरभी में कहते हैं आमिना मम्मत सुमति के वालदा का नाम ता आमिना उसमें लिखा है कल्किया उतार चैप्टर नमबर अभी हवाला भी दे रहा हूं मैं टाइम मिल रहे हैं ना कल्किया उतार चैप्टर नमबर दो वर्ष नमबर पांच श्लोक नमबर पांच साथ नौ ग्यारा पंदरा इसमें लिखा वो इसी जगह में पैदा होंगे जो अमन की जगह है हम मानते हैं मक्का एक अमन की जगह है उसमें लिखा है कि वो उस फैमिली में पैदा होंगे जो उस इलाके के अमीर होंगे हम जानते हैं कि खुरेश के फैमिली में पैदा हुए ते हममस अलाव सल्म उसमें लिखा है कि वो 12 तारीक माधव के दिन पे पैदा हूँगे रभी रबीय हुब पैदा है आगे आप पढ़ेंगे वेज में लिखा है कि उसके चार करीब दोस्त थे जिसका हम जिकर क्या हूँ चार करीब दोस्त हम स.खराथ अबु बकर हज़र्ट उमर हदरत उस्मान, हदरत अली, मैं लाभी फिल्युद्यमौल, अल्ला ताला की रह्मा सब पे हो, किसके बार में दिकर करें, उनको सबसे पहली जो वही आएंगी, वह आएंगी एक गार के अंदर, हम जानते हैं, मुहम्मत स्वालों को सबसे पहली वही आए गार हिरा में, फिर व सबसे उचेना चाता हूँ, आप मानते हैं, actah के अतार में, आप मानते मिहमत स्वालों आखरी पैङमर है, मैं तो कुरान तीन बार पड़ा हूँ सब में टो मानता हूँ, मानना सिर्फ जारूरी ने, अमल करना जरूरी है, मैं कहूंगा मैं खुदा को मानता हूं खुदा की बात पर अमल ना करता हूं तो बेकार है मैं कहता हूं मैं मेरे वालिद से बहुत मुपत करता हूं वालिद की बेज़ती करता हूं वालिद की बात में मानता हूं वालिद से बतमीजी करता हूं तो क्या फाइदा आप समझ रह यह तो मैं अपने इस से आमल करता ही हूँ जो कुछ यह मानता तो हुई है सनातन धर्म मैं एक खुदा को मानते है वो मांते खुदा की पती माने अखस नहीं है बराबर ही मानते लेकिन यह जानना चाहता हूं आप कल की आउतार मेरे आप उस खुदा के आउतार पैगंबर आखरी पैगंबर में आप मानते हैंक्यान है मुहममद a.s. यह मेरा सवाल यायनि मुंह्म्मत पैगंबर को? मुंहिंधे था है मुंह्मत पैगंबर आपके लिए I will a them के लिए वो सब मधभ के लिए गुरू रहता तो वानता है मैं उसको बिलकुल सहे लेकिन ये कहना के सब मधभ यकसा है फूबहूं ये सही नहीं ज़िए इसलिए मैंने का यकसानियत पे अमल करो आप बोलेंगे मैं सब हिंदू चीज पर अमल करूंगा कई हिंदू जाते बु परस्ती नहीं करता है अब आदे इंत्यान में सफलता पा गए है अभी ये पुछता हूँ मैं जिस आपने का आप अगर मुम्म्मत स्वालों को आखरी पेगंबर मानते है तो उसके पेगाम पे अमल करना जरूरी है सिर्फ पेगाम को पढ़ना जरूरी ने पेगाम पे अमल करना जरूरी है अगर मैं कहता हूँ मानता हूँ लेकिन अमल ने करते हैं तो कोई फाइदा ने तो ये होता है कि अपने मन से ख़दा की बात तो आखरी पेगाम में खुरान शरीफ और आखरी पाइगंबर मुहम्मद स्लिल्लाव सुलम में मानना जरूरी है फिर ही आप सही तरीके से मधब को पैचान सकेंगे नाइए तुछ बोलनेगा आपको मुझे यह कहनत है था अभी आप बोल रहे हैं आमल करना चाहिए आमल करना चाहिए तो मैं मुवमिन बनने का पूरा कोशिश किया क्योंकि मैं मुवमिन का क्या रहता है वो activity- Frostmatch मईब का क्या रहता है उतना याद मैं जितना तो गार मुस्लिम को तरजी दीजाए उनको पहले मौका दिया जाए यिन नाय मैं पहले थीजाण बडेकर फीनिजा देख लेक कार जाए झाल रिपल faites म है एंगा shopping लुट्स काम जिलिए विए लोहाज आना ध्यूल सुट करिण दी